नमस्कार दोस्तों, सक्षम क्लासेज के अंदर आपका हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज हम बात करने वाले हैं reet mains के टॉपिक राजस्थान के साहित्य के बारे में। इससे पहले हमने राजस्थान के प्रमुख साहित्यकार देखे थे, राजस्थान के प्रमुख अनुसंधान केंद्रों के बारे में बात की थी और राजस्थान के प्रमुख खिलाड़ी देखे थे। तो मित्रों, अगर आपने वो पहले वाले वीडियो नहीं देखे हो तो उनको भी जरूर देखना, निश्चित तौर पे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, तो मैं बढ़ता हूँ आगे और बात करता हूँ आज के अपने टॉपिक राजस्थान के साहित्य के बारे में। तो देखिए, प्रारंभिक साहित्य की रचना, यानी राजस्थान के जो प्रारंभिक साहित्य थे उसकी रचना संस्कृत तथा प्राकृत भाषा के अंदर हुई थी। किस भाषा के अंदर? संस्कृत तथा प्राकृत भाषा के अंदर। ठीक है, इसके वर्गीकरण की बात कर लेते हैं, इनको किस प्रकार से विभाजित किया गया है। राजस्थान का इतिहास एवं संस्कृति कक्षा दस के अनुसार, कक्षा दस के अनुसार जो विभाजन किया हुआ है उनको देखिए। प्राचीन काल, इस काल को वीर गाथा काल भी कहा जाता है। क्या? वीर गाथा काल। और जो टाइम पीरियड है एक हज़ार पचास से एक पंद्रह सौ पचास ईस्वी तक। ठीक है, एक हज़ार पचास से पंद्रह सौ पचास ईस्वी तक। पूर्व मध्यकाल की बात करें तो पूर्व मध्यकाल, इसको भक्ति काल भी कहा जाता है। कौन सा काल? भक्ति काल। और इसके टाइम पीरियड की बात करें तो चौदह सौ पचास से सोलह सौ पचास ईस्वी तक। ठीक है मित्रों, ये एग्जाम में सीधा पूछा जाए तो आपको बताना है। उत्तर मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल इसको श्रृंगार, रीति एवं नीतिपरक काल भी कहा जाता है। कौन सा? श्रृंगार, रीति एवं नीतिपरक काल भी कहा जाता है। और इसके टाइम पीरियड की बात करें तो सोलह सौ पचास से अठारह सौ पचास ईस्वी तक। आधुनिक काल, आधुनिक काल मित्रों ये विविध विषयों से युक्त है। ठीक है, विविध विषयों से, बहुत सारे विभिन्न विषय है इसके अंदर, साहित्य के अंदर। ठीक है मित्रों, और अठारह सौ पचास से वर्तमान तक का ये टाइम पीरियड है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना, ये राजस्थान का इतिहास एवं संस्कृति कक्षा दस जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अंदर चलती है उसके अनुसार मित्रों ये विभाजन किया हुआ है। तो सीधा मिलान करने वाला पूछा जा सकता है कि कौन कौन से काल को कौन सा काल कहा जाता है। ठीक है मित्रों, तो इसको आपको बताना है। नेक्स्ट बढ़ता हूँ आगे और देखिए, साहित्य का विभाजन सीताराम लालस द्वारा। सीता सीताराम लालस के बारे में हमने पढ़ा था जब प्रमुख साहित्यकार पढ़े थे हमने, उस टाइम बात की थी इनके बारे में। ठीक है, इन्होंने जो विभाजन किया है साहित्य का, आदिकाल, मध्यकाल और आधुनिक काल के रूप में। आदिकाल मित्रों विक्रम संवत आठ सौ से चौदह सौ साठ तक। मध्यकाल की बात करें तो विक्रम संवत चौदह सौ इकसठ से उन्नीस सौ तक, और आधुनिक काल की बात करें तो विक्रम संवत उन्नीस सौ से वर्तमान तक। ठीक है, वर्तमान तक। तो इस प्रकार से विभाजन किया था सीताराम लालस ने। ये भी आपको याद रखना, इसको सर्वाधिक उपयुक्त माना जाता है, सर्वाधिक उपयुक्त।
ठीक है मित्रों, अब स्टार्ट करते हैं संस्कृत साहित्य। सबसे पहले बात करते हैं संस्कृत साहित्य और उसमें जो प्रमुख रचनाएं हैं उनके बारे में हम देखेंगे। ठीक है, जितनी भी डिटेल जानकारी मिल रही है मैंने यहाँ पे नोट की है मित्रों, तो आपके लिए बहुत आसान होने वाला है। सबसे पहला है कुवलयमाला ग्रंथ। कुवलयमाला ग्रंथ, इसकी रचना सात सौ अठहत्तर ईस्वी, सात सौ अठहत्तर ईस्वी के अंदर उद्योतन सूरी के द्वारा कहाँ पे की गई? जालोर के अंदर। ये भी पूछा जाता है कि कहाँ पर की गई, तो जालोर के अंदर की गई। और प्रतिहार शासक वत्सराज के समय, वत्सराज को आप सभी जानते होंगे, गुजर प्रतिहार वंश का वास्तविक वास्तविक संस्थापक, गुजर प्रतिहार वंश का वास्तविक संस्थापक इसको कहा जाता है। ठीक है मित्रों, इसके अंदर वत्सराज के शासन प्रबंध के संबंध में जानकारी मिलती है। शासन प्रबंध के संबंध में ये भी बात आपको ध्यान में रखना। इसके अंदर 18 भाषाओं का उल्लेख किया हुआ है, 18 भाषाओं का उल्लेख किया हुआ है। और राजस्थानी भाषा का जो परिचय है वो मरु भाषा के रूप में, यानी राजस्थान की जो भाषा है उसको मरु भाषा के रूप में बताया गया है। तो इस बात को भी आपको याद रखना है, विशेष रूप से इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में सीधा पूछा जाता है कि मरु भाषा का सर्वप्रथम उल्लेख, तो आपको बताना है कुवलयमाला ग्रंथ के अंदर, जो किसका है, उद्योतन सूरी का। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। आगे देखिए अजितोदय। अजितोदय इसकी रचना की थी जगजीवन भट्ट द्वारा। इसकी रचना जगजीवन भट्ट के द्वारा की गई थी। इसके अंदर मारवाड़ का इतिहास तथा महाराजा जसवंत सिंह प्रथम तथा अजीत सिंह के समय जो युद्ध हुए, ठीक है, इनकी विजय, संधियों आदि के बारे में जानकारी मिलती है मित्रों। ठीक है, तो इस बात को भी आपको ध्यान में रखना है। सीधा एग्जाम में पूछा जाए कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस ग्रंथ के अंदर महाराजा जसवंत सिंह प्रथम तथा अजीत सिंह के समय की युद्ध विजय संधियों के बारे में जानकारी मिलती है, तो आपको बताना है अजीतोदय। कौन, क्या बताना है? अजीतोदय। ठीक है मित्रों, रचना जगजीवन भट्ट द्वारा। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे और साहित्य एकलिंग महात्म्य। एकलिंग महात्म्य वेरी इंपॉर्टेंट है। इसको लिखना प्रारंभ किया था किसने? महाराणा कुंभा ने। और उस टाइम इसका नाम रखा, प्रथम भाग का नाम है राजवर्णन। ठीक है, राजवर्णन के रूप में महाराणा कुंभा ने इसको रचना की थी और इसको जो पूरा करने का जो कार्य किया वो किया कान्हा व्यास ने। किसने? कान्हा व्यास ने इसको पूरा किया। नेक्स्ट देखिए इसके बारे में कुछ और जानकारी। इस ग्रंथ के अंदर गुहिल वंश की वंशावली, गुहिल वंश की वंशावली, आश्रम व्यवस्था तथा मध्यकालीन वर्ण व्यवस्था के संबंध में जानकारी मिलती है। ठीक है, तो ये भी आपको आपको ध्यान रखना है। और इसकी तुलना है जो पुराणों से की गई, इसकी तुलना पुराणों से की गई है। ठीक है।
नेक्स्ट देखिए हमीर महाकाव्य। हमीर महाकाव्य जितने भी मित्रों सब लिखे सभी इंपॉर्टेंट है। हमीर महाकाव्य इसकी रचना की थी नयन चंद्र सूरी ने। नयन चंद्र सूरी ने हमीर महाकाव्य की रचना की थी। इसके अंदर चौहानों की वंशावली, अजमेर राज्य का वर्णन, अजमेर राज्य, ठीक है, यहाँ पर कौन सा वंश था? चौहान वंश, ठीक है। अजमेर राज्य का वर्णन, शाकंभरी, सपादलक्ष तथा अलाउद्दीन खिलजी के रणथंभौर अभियान की जानकारी मिलती है, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी के रणथंभौर अभियान की जानकारी मिलती है, ठीक है। हमीरदेव इस समय यहाँ का शासक था रणथंभौर का, तो आप सभी को पता होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं अमर काव्य वंशावली। अमर काव्य वंशावली इसकी रचना की थी रणछोड़ भट्ट द्वारा। रणछोड़ भट्ट द्वारा अमर काव्य वंशावली की रचना की, ठीक है। ये महाराणा महाराणा राज सिंह के दरबारी कवि थे। महाराणा राज सिंह के दरबारी कवि थे। और इस ग्रंथ के अंदर बप्पा रावल, बप्पा रावल से लेकर राणा राज सिंह तक के मेवाड़ के इतिहास, जोहर, दीपावली, होली आदि तैयारों की जानकारी भी मिलती है, ठीक है। इस बात को भी आपको ध्यान में रखना, कहाँ से कहाँ तक इतिहास की, तो बप्पा रावल से लगाकर राणा राज सिंह तक के इतिहास की जानकारी मिलती है। इसके अलावा जौहर की जानकारी मिलती है, दीपावली की जानकारी मिलती है और होली, ठीक है, इन सभी त्योहारों की जानकारी मिलती है। नेक्स्ट बढ़ते हैं राज प्रशस्ति के बारे में बात करते हैं। राज प्रशस्ति इसकी रचना की थी रणछोड़ भट्ट ने। किसने? रणछोड़ भट्ट ने। सभी को पता होगा कि राज प्रशस्ति कहाँ पे है? राजसमंद झील की पाल पर। राजसमंद झील की पाल पर किस भाषा के अंदर लिखे थे? संस्कृत भाषा के अंदर, और 25 शिलालेखों पे, ठीक है, 25 शिलालेखों पे। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट देखिए मित्रों, इस पर मेवाड़ का इतिहास वर्णित है। इसमें मेवाड़ का इतिहास वर्णित है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, और नेक्स्ट रचना है वो है प्रबंध चिंतामणि। प्रबंध चिंतामणि मित्रों अच्छा लग रहा हो, वीडियो अच्छा लग रहा हो तो अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, जिससे आपको आगे आने वाले सभी वीडियो के बारे में जानकारी मिलती रहे। प्रबंध चिंतामणि की बात करते हैं तो इसकी रचना की थी मेरुतुंग द्वारा। मेरुतुंग द्वारा इसकी रचना की थी और ये परमार शासक भोज के राजकवि थे। परमार शासक भोज के राजकवि थे कौन? मेरुतुंग, ठीक है मित्रों। इसके अंदर 13वीं शताब्दी के राजनीतिक एवं सांस्कृतिक जीवन का वर्णन मिलता है, ठीक है। 13वीं शताब्दी के राजनीतिक एवं सांस्कृतिक जीवन का वर्णन किस ग्रंथ के अंदर मिलता है? प्रबंध चिंतामणि। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे और ग्रंथ के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट ग्रंथ कौन सा अपना? राज विनोद। राज विनोद इसकी रचना की थी सदाशिव भट्ट के द्वारा। सदाशिव भट्ट के द्वारा इसकी रचना की गई थी मित्रों। और ये किसके आदेश पर इसकी रचना हुई थी? बीकानेर के शासक कल्याणमल, ठीक है, बीकानेर के शासक कल्याणमल के आदेश पर इसकी रचना हुई थी। और इस ग्रंथ के अंदर बीकानेर राज्य की सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक परिस्थितियों का वर्णन मिलता है। बीकानेर राज्य की सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक परिस्थितियों का वर्णन इस ग्रंथ के अंदर मिलता है। बढ़ते हैं आगे और नेक्स्ट ग्रंथ के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट ग्रंथ अपना है राजवल्लभ। राजवल्लभ इसकी रचना की थी मंडन के द्वारा, ठीक है, मंडन के द्वारा इसकी रचना की गई थी। महाराणा कुंभा के समय का यह प्रसिद्ध वास्तुशिल्पी था। किसके समय का? महाराणा कुंभा, कुंभा, ठीक है। और इसके अंदर ग्राम, ग्राम, दुर्ग, राजप्रसाद, मंदिर, नगर, बाजार आदि के निर्माण पद्धति के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। तो ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है। इसके अंदर कुल कितने? चौदह अध्याय है, फोर्टीन अध्याय है, ठीक है। और इस, इस ग्रंथ के अंदर पंद्रहवीं शताब्दी के सैनिक संगठन, मेवाड़ राज्य एवं स्थापत्य कला के कला के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। तो इस बात को भी आपको ध्यान रखना है, पंद्रहवीं सदी के सैनिक संगठन, मेवाड़ राज्य एवं स्थापत्य कला के बारे में जानकारी मिलती है। इसके अलावा कुछ और संस्कृत साहित्य है, उनके बारे में आपको सीधा याद रखना है कि इसके रचना यानी रचयिता कौन है, रचनाकार कौन है, ये आपको याद रखना है। तो मित्रों हरिभूषण की बात करते हैं। हरिभूषण इसकी रचना की थी गंगाराम भट्ट के द्वारा। हरिभूषण की रचना किसने की थी? गंगाराम भट्ट के द्वारा। राजप्रकाश, राजप्रकाश की रचना की थी किशोरदास राव के द्वारा। किसके द्वारा? किशोरदास राव के द्वारा। जगत विलास इसकी रचना की थी नंदराम के द्वारा, नंदराम। नेक्स्ट है अमरसार। अमरसार की रचना की थी पंडित जीवाधर, ठीक है, पंडित जीवाधर के द्वारा अमरसार नामक ग्रंथ की रचना की गई थी। जगत सिंह काव्य, जगत सिंह काव्य इसकी रचना की थी रघुनाथ ने, ठीक है, रघुनाथ ने। कच्छ वंश महाकाव्य, कंच कच्छ वंश महाकाव्य और इसकी रचना की थी कृष्ण राम भट्ट के द्वारा, ठीक है, किसकी, किसके द्वारा की गई थी रचना? कृष्ण राम भट्ट के द्वारा। वीर वंश रंग, वीर वंश रंग इसकी रचना की थी यमुना दत्त शास्त्री, ठीक है, यमुना यमुना दत्त शास्त्री ने। नेक्स्ट देखिए मित्रों, जय सिंह कल्पद्रुम, जय सिंह कल्पद्रुम इसकी रचना की थी देव भट्ट, देव भट्ट ने। किसने? देव भट्ट ने। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे और देखते हैं। जयवंश महाकाव्य, जयवंश महाकाव्य इसकी रचना की थी सीताराम भट्ट ने। किसने? सीताराम भट्ट ने। भट्टी काव्य, भट्टी काव्य की रचना की थी मित्रों भट्टी के द्वारा, ठीक है, भट्टी के द्वारा भट्टी काव्य की रचना की गई थी। राज रत्नाकर, राज रत्नाकर इसकी रचना की थी सदाशिव भट्ट ने, सदाशिव भट्ट ने। हरिकेली नाटक, आपको पता होगा संस्कृत भाषा के अंदर हरिकेली नाटक विग्रहराज चतुर्थ, विग्रहराज चतुर्थ ने इसकी रचना की थी, ठीक है मित्रों। विग्रहराज चतुर्थ को क्या बोलते हैं? बिशल देवी बोलते हैं।
नेक्स्ट है जय विलास। जय विलास की रचना की थी रणवीर भट्ट ने। किसने की थी? रणवीर भट्ट ने जय विलास की रचना की थी। हरि विजय नाटक, हरि विजय नाटक इसकी रचना की थी पंडित जयदेव ने। किसने? पंडित जयदेव ने। क्रमचंद वंशोत्कृतम, ठीक है, कृतम काव्यम, इसकी रचना की थी जयसोम के द्वारा। जयसोम के द्वारा इसकी रचना की गई थी। नेक्स्ट देखिए जगत सिंह शास्त्र। जगत सिंह शास्त्र इसकी रचना की थी मोहन भट्ट ने। किसने? मोहन भट्ट ने। मित्रों ये जो बातें बताई है मैंने, इन सभी को आपको याद रखना, ठीक है। हरिभूषण गंगाराम भट्ट, राजप्रकाश किशोरदास राव, जगत विलास नंदराम, अमरसार जीवाधर, जगत सिंह काव्य रघुनाथ, और इस प्रकार जो भी दिए हुए हैं आप सभी याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं रासो साहित्य के बारे में। रासो, ठीक है, इसके अंदर किसी राजा की, कोई राजा है उस राजा की कीर्ति, कौन कौन से युद्ध लड़े इन्होंने, ठीक है, इनकी विजय, इन सभी के बारे में जानकारी रासो साहित्य से मिलती है मित्रों। तो कुछ महत्वपूर्ण जो रासो है उनके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पृथ्वीराज रासो। पृथ्वीराज रासो देखिए, इसकी रचना की थी छंद बरदाई ने। छंद बरदाई के बारे में आप सभी जानते हो, मुझे बताने की जरूरत भी नहीं इतनी ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पर अपन केवल वही बातें करेंगे जो साहित्य से संबंधित होती है। ऐसे तो बहुत सारी बातें होती हैं, ठीक है, लेकिन अपन को साहित्य से संबंधित ही बातें यहाँ पे देखनी है। देखिए मित्रों, इनके वास्तविक नाम की बात करें तो इसका वास्तविक नाम था पृथ्वीराज वलादी भाट। पृथ्वीराज वलादी भाट इनका वास्तविक नाम था। यह वीर रस प्रधान वाला महाकाव्य है, वीर रस प्रधान महाकाव्य वाला महाकाव्य है, ठीक है। इस बात को भी आपको ध्यान रखनी है। पृथ्वीराज तृतीय के जीवन जीवन चरित्र व युद्धों का वर्णन इसके अंदर मिलता है, ठीक है। पृथ्वीराज चौहान के जीवन चरित्र व युद्धों का वर्णन इस ग्रंथ के अंदर मिलता है। ग्रंथ को मित्रों छंद बरदाई के पुत्र जलहन ने पूरा किया था। ये भी एग्जाम में कितनी बार पूछा गया है कि पृथ्वीराज रासो ग्रंथ को पूरा किसने किया था, तो आपको बताना है जलहन ने। जलहन ने इसको पूरा किया था। इसकी भाषा है पिंगल, यानी जो दोहों की भाषा है, ठीक है, पिंगल भाषा के अंदर ये रचित है। और इस ग्रंथ के अंदर चार राजपूत वंशों, प्रतिहार, परमार, चालुक्य तथा चौहानों की उत्पत्ति के संबंध में, जो उत्पत्ति के संबंध है उसमें बताया है अग्निकुंड सिद्धांत, ठीक है। ये बताया गया है कि इनकी उत्पत्ति अग्निकुंड सिद्धांत से हुई है। इसके बारे में आपको सभी को पता होगा। महर्षि वशिष्ठ, महर्षि वशिष्ठ ने आबू पर्वत पर यज्ञ किया था।
अबू पर्वत पर यज्ञ किया था, ठीक है। और उसी से इन चारों जातियों की, इन चारों वंशों का, ठीक है, उत्पत्ति हुई है। और इसी ग्रंथ के अंदर पृथ्वीराज तृतीय यानी पृथ्वीराज चौहान तथा संयोगिता के प्रेम संबंधों का वर्णन भी मिलता है। तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी है जो मैंने बताई है। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है हमीर रासो। हमीर रासो, हमीर रासो दो है मित्रों, दोनों मैंने साथ में लिखे हैं, ठीक है। हमीर रासो इसकी एक रचना की थी जोधराज ने। किसने की थी? जोधराज ने। और ये 18वीं सदी की रचना है, 18वीं सदी की रचना। इसके अंदर रणथंभौर के शासक हमीरदेव चौहान तथा अलाउद्दीन खिलजी के मध्य हुए युद्ध का वर्णन है, ठीक है। दूसरी है मित्रों हमीर रासो, जिसके रचनाकार थे, रचयिता थे सारंगधर। कौन थे? सारंगधर। ये चौदहवीं शताब्दी की रचना है मित्रों। तो इस दोनों के बारे में कंफ्यूज नहीं होना, एक आएगा, दोनों नाम एक साथ में नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। या फिर तो ऑप्शन में होगा जोधराज या फिर होगा सारंगधर। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट साहित्य है खुमान रासो। खुमान रासो इसकी रचना की थी दलपति विजय ने। किसने? दलपति विजय ने। मित्रों दलपति जो विजय है ये मेवाड़ के शासक रावल खुमान द्वितीय के समकालीन था, ठीक है। मेवाड़ के शासक रावल खुमान द्वितीय के समकालीन था। इस ग्रंथ के अंदर बप्पा रावल से लेकर महाराणा राज सिंह, बप्पा रावल से लेकर महाराणा राज सिंह तक के मेवाड़ के शासकों की घटनाओं यानी कि इनके जीवन में जो घटनाएं हुई है उनके बारे में वर्णन मिलता है मित्रों, ठीक है। और इसी ग्रंथ के अंदर हल्दी घाटी युद्ध के समय महाराणा प्रताप तथा उनके भाई शक्ति शक्ति सिंह के मिलन की जानकारी भी मिलती है, ठीक है। और इसी ग्रंथ के अंदर मित्रों महाराणा अमर सिंह के समय मेवाड़ मुगल संबंधों के बारे में भी जानकारी मिलती है। आपको पता होगा मेवाड़ मुगल संबंध, महाराणा अमर सिंह, ठीक है, ये संधि भी हुई थी, आपको पता होगा। ज़्यादा मैं इतिहास में नहीं जाऊंगा, केवल आपको बस जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वही आपको पढ़नी है, टू द पॉइंट पढ़ना है, ठीक है। एक्स्ट्रा फालतू की चीज़ें कुछ भी नहीं पढ़नी है। नेक्स्ट बढ़ते हैं बिसल देव रासो। बिसल देव रासो के बारे में बात करते हैं। इसकी रचना की थी नरपति नाला ने। नरपति नाला ने बिसल देव रासो की रचना की थी। अजमेर के चौहान शासक विग्रहराज चतुर्थ के ये समकालीन थे, ठीक है। बिसल देव तथा उनकी प्रेमिका राजमती की प्रेम कथा का वर्णन इसके अंदर मिलता है। राजमती मित्रों परमार शासक भोज की पुत्री थी, परमार शासक भोज की पुत्री।
ठीक है। नेक्स्ट देखिए मान चरित्र रासो। मान चरित्र रासो इसकी रचना की थी कवि नरोत्तम ने। किसने? कवि नरोत्तम ने इसकी रचना की थी। आमेर के शासक मान सिंह प्रथम के समकालीन थे ये, और मान सिंह प्रथम के जीवन व कार्यों का वर्णन इस ग्रंथ के अंदर मिलता है। ये बातें भी आपको ध्यान रखनी है। विशेष रूप से इसके रचयिता है, जो भी ग्रंथ है इनके रचयिता है उनको तो आपको याद रखना ही है। कभी कभार पूछा जा सकता है कि किस संदर्भ में है, ठीक है, ये ग्रंथ के संदर्भ में इस ग्रंथ में क्या लिखा हुआ है, तो वो कभी कभार पूछा जाता है। लेकिन विशेष रूप से विशेष रूप से मित्रों इनके रचनाकारों के बारे में पूछा जाता है। नेक्स्ट देखिए शत्रुसाल रासो। शत्रुसाल रासो इसकी रचना की थी कवि डूंगर सिंह ने। कवि डूंगर सिंह ने, और ये राजस्थानी भाषा के अंदर रचित है। बूंदी राज्य का इतिहास इसके अंदर लिखा हुआ है। नेक्स्ट देखिए सगत रासो, ठीक है, सगत रासो मित्रों इसकी रचना की थी गिरधर आसिया ने। किसने की थी? गिरधर आसिया ने इसकी रचना की थी और इस ग्रंथ के अंदर हल्दी घाटी युद्ध का वर्णन मिलता है, ठीक है। महाराणा प्रताप के भाई शक्ति सिंह के वंशजों का वर्णन भी इस ग्रंथ के अंदर मिलता है। किसमें? सगत रासो के अंदर, जिसकी रचना की थी गिरधर आसिया ने। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे और नेक्स्ट ग्रंथ के बारे में बात करते हैं। नेक्स्ट ग्रंथ है अपना सती रासो। सती रासो मित्रों इसकी रचना की थी सूर्यमल मिशन ने। किसने की थी? सूर्यमल मिशन ने, और ये डिंगल भाषा के अंदर रचित है, डिंगल भाषा के अंदर। नेक्स्ट है मित्रों महाराणा सुजान सिंह रो रासो। महाराणा सुजान सिंह रो रासो इसकी रचना की थी जोगीदास ने। किसने की थी? जोगीदास ने। बीकानेर के महाराजा सुजान सिंह के जीवन एवं कार्यों के संदर्भ में इस ग्रंथ के अंदर जानकारी मिलती है मित्रों, ठीक है। नेक्स्ट देखिए विजयपाल रासो। विजयपाल रासो इसकी रचना की थी नल सिंह ने। किसने की थी? नल सिंह ने विजयपाल रासो की रचना की थी। ये पिंगल भाषा में रचित रसात्मक काव्य है। पिंगल भाषा में रचित रसात्मक काव्य है। करौली के राजा विजयपाल की विजयों का वर्णन इसके अंदर मिलता है, ठीक है। करौली के राजा विजयपाल की विजयों का वर्णन इस ग्रंथ के अंदर मिलता है। नेक्स्ट देखिए राणा रासो। राणा रासो इसकी रचना की थी दयाल दास ने, ठीक है। किसने की थी? दयाल दास ने। पिंगल भाषा के अंदर रचित है मित्रों। मेवाड़ के राजाओं का इतिहास इसके अंदर वर्णित है। नेक्स्ट देखिए बुद्धि रासो। बुद्धि रासो इसकी रचना की थी जलह कवि ने। किसने? जलह कवि ने। नेक्स्ट देखिए राम रासो। राम रासो की रचना की थी मित्रों माधव दास दधावाड़िया, ददवाड़िया, ठीक है, यह ददवाड़िया, माधवदास ददवाड़िया ने इसकी रचना की थी। ये किस भाषा के अंदर? डिंगल भाषा के अंदर। मित्रों इसके अंदर राम कथा पर आधारित एक हजार से अधिक छंदों, ठीक है, छंदों का यह ग्रंथ है मित्रों। तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी है जो मैंने बताई है। एक दो और देख लीजिए जो पीछे रह गए थे। रेवत गिरी, रेवत गिरी रासो, और इसकी रचना की थी विजय सेन सूरी ने, ठीक है। कायम खा रासो।
इसकी रचना की थी जान कवि, वेरी इंपॉर्टेंट है मित्रों, बहुत बार एग्जाम में ये पूछा गया है, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। एक है रतन रासो, रतन रासो, रतन रासो की रचना की थी कुंभकर्ण, कवि कुंभकर्ण सांदू। तो ये तो आज खत्म होते हैं यहीं पे रासो, जितने भी रासो थे मैंने आपको बता दिए, और इसके अलावा संस्कृत साहित्य भी थे, मैंने आपको बताया, कुछ और भी रहे होंगे, अभी आगे आने वाले पार्ट के अंदर अपन देखते रहेंगे। तो मित्रों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, निश्चित तौर पे आपको इस चैनल से फ़ायदा मिलेगा एग्जाम।